प्रिय विद्यार्थियों, mp sciencia में आपका स्वागत है। आइए आज हम लोग देखेंगे सेकेंडरी सेंटअप एग्जामिनेशन 2022, जो माध्यमिक उत्प्रेषण परीक्षा 2022 हुआ है साइंस का, ये ओरिजिनल पेपर है, इसको हम लोग देख लेते हैं। बिल्कुल सही और सही उत्तर बताए गए हैं साइंस का। तो आइए देर न करते हुए चालू करते हैं। और ये जो है आपके लिए बोर्ड एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो आइए बिल्कुल सही सही अस्सी बाई अस्सी मिला लेते हैं। मानव का प्रमुख उत्सर्जी अंग निम्नलिखित में से कौन है? रक्त, वृक्क, अग्नाशय, स्वेद ग्रंथि। तो प्रमुख उत्सर्जी अंग में से वृक्क है, इसलिए इसमें बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स कि निम्नलिखित में से कौन पिट्यूटरी ग्रंथि से स्रावित होने वाला हार्मोन है? तो ये जो होता है वृद्धि हार्मोन जो इसे स्रावित होता है पीयूष ग्रंथि से। अगला प्रश्न जो है देखते हैं कि पुष्प का नर जननांग क्या कहलाता है? तो जो पुष्प है उसका नर जननांग कहता है पुंकेसर, स्टेमन उसको बोलते हैं। द्विखंडन किसमें होता है? अमीबा में, पैरामीशियम में, लिस्मिनिया में, इनमें से सभी। तो स्टूडेंट होता है सभी में, आप डी ऑप्शन सही कर दीजिएगा। देर न करते हुए फटाफट अंदाजे बिल्कुल सही देखिए। युग्मक होते हैं, गैमेट जो होते हैं हमेशा क्या होते हैं? हैप्लाइड होते हैं, हमेशा अगुणित होता है, क्योंकि जो स्पर्म है ना, स्पर्म, स्पर्म में कितना होता है? तेईस क्रोमोसोम हो जाता है, और ओवा में भी तेईस हो जाता है, मतलब हैप्लाइड मतलब आधा हो जाता है, ठीक ना। और तेईस तेईस जब दोनों मिलेगा गैमेट बनाएगा, जब जाइगोट बनाएगा तब जाकर छियालीस होगा, ठीक ना। तो यहाँ पर जो है आपका तेईस हमेशा अगुणित होगा। सोमैटोस्टैटिन क्या है? तो वृद्धि अवरोधक हार्मोन होता है, वृद्धि को रोक देता है। वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं हम लोग कहते हैं नेफ्रॉन, ठीक है। अगला प्रश्न है स्टूडेंट्स कि मानव मस्तिष्क का सर्वाधिक जो विकसित भाग है वो कौन सा है? तो सेरेब्रम जो होता है सर्वाधिक विकसित भाग होता है, दो तिहाई यही होता है। मूत्र की सांद्रता किस पर निर्भर करती है? तो एडीएच एक हार्मोन होता है, उस पर उसका कॉन्सेंट्रेशन निर्भर करता है। रक्त का मुख्य कार्य क्या है? पोषण, परिवहन, प्रकाशन, गैसों का विनिमय। तो जो सॉरी यहाँ पर रंध्र है, तो रंध्र जो है मुख्य काम क्या होता है? गैसों का विनिमय होता है। अगला प्रश्न है कि पक्षी तथा चमगादड़ के पंख हैं, तो ये होमोलोगस ऑर्गन होता है जिसको समजात अंग कहते हैं। रक्त का लाल रंग निम्नलिखित में से किस प्रोटीन के कारण होता है? तो वो होता है हीमोग्लोबिन के कारण। अगला प्रश्न देखते हैं कि मानव में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है? ऑटोसोम पूछा है तो बाईस दूनी चौवालीस, बाईस होता है, बाईस, ठीक है, इसमें बाईस होगा। और टोटल क्रोमोसोम होता है छियालीस। पौधों के वायवीय भागों से जल के वाष्प के रूप में निकलने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं वाष्पोत्सर्जन, ट्रांसपिरेशन कहते हैं। आयोडीन घोल को स्टार्च में मिलाने पर इसका रंग हो जाता है तो नीला हो जाता है। अगला प्रश्न है कि दो तंत्रिकाओं, तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं? तो कहते हैं सिनेप्स। गोबर छत्ता क्या है? तो एक जो है पैरासाइट है, उसको सॉरी ये जो है इसमें होगा स्वपोषी मृतजीवी, इसमें होता है मृतजीवी है, ये जो होता है सेप्रोफाइट होता है। वर्तिका भाग है तो ये होता है जायांग का, गैनोसियम का।
अगला प्रश्न है कि दांत का कठोरतम भाग जो होता है उसको बोलते हैं इनेमल। अब है कि एक खाद्य श्रृंखला में दूसरे पोषी स्तर पर हमेशा कौन रहता है? तो शाकाहारी रहता है, सॉरी शाकाहारी होता है। प्रथम पर जो होता है वो पेड़ पौधे होते हैं। गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं कर सकते हैं? तो बादल वाले दिनों में नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बादल हो जाएगा तो फिर सौर का प्रकाश रहेगा नहीं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? तो यहाँ पर नाभिकीय ऊर्जा है, यह जो है जैव मात्रा स्रोत का उदाहरण नहीं है। समजात अंगों का उदाहरण है मानव हाथ तथा कुत्ते का अग्रपाद। इसके बाद में है मानव दांत तथा हाथी का दांत, आलू एवं घास के ऊपरी भूस्तर, इनमें सभी। तो इनमें से सभी होगा ना, बिल्कुल सभी होगा। अगला प्रश्न जो है इसमें से कौन पराग कोश में पाए जाते हैं? तो पराग कोश में जो होते हैं पराग कण पाए जाते हैं, डी ऑप्शन सही है। कौन आहार आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं? तो घास, बकरी, मानव। घास को बकरी खाएगी और बकरी को मानव खाएगा, ये फूड चेन हो गया। अगला प्रश्न है कि फिलोसफिक जूलॉजी नामक पुस्तक किसने द्वारा लिखी गई है? तो लमार्क ने लिखा है। रेजिन एवं गोंद कहाँ संचित रहता है? तो पुराने जाइलम में संचित रहता है। किस माध्यम में प्रकाश की चाल अधिकतम होती है? तो हवा में सबसे अधिक होती है। अगला प्रश्न है कि विद्युत आवेश का मात्रक क्या है? तो विद्युत आवेश का मात्रक जो होता है वो कूलम होता है। अतिभारण के समय विद्युत परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है तो बहुत बढ़ जाता है, आग लग जाती है। विभक्त वलय का उपयोग किस उपकरण में किया जाता है? तो विद्युत मोटर में किया जाता है। अगला प्रश्न है सौर कुकर के लिए कौन सा दर्पण से अधिक उपयोग होता है? अवतल दर्पण मिल रहा है, लेकिन भारतीय भवन में जो, जो ना समतल दर्पण दिया हुआ है। विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रा क्या है? तो वोल्ट है। अगला प्रश्न है, घरेलू विद्युत परिपथ में उदासीन तार का रंग होता है तो काला होता है, ठीक है ना। बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो दिष्ट धारा प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है कि सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करने पर आपतन कोण तथा अपवर्तन कोण में क्या संबंध होता है? तो यहाँ सघन से विरल प्रवेश करेगा तो ये अभिलंब की ओर, अभिलंब की ओर जो है यहाँ से इसे मुड़ जाता है, तो ये बड़ा हो गया, ये जो है ज़्यादा हो गया और ये जो है कम होता है। तो ये होता है कि अपवर्तन कोण का मान जो होता है बड़ा होता है। समांग माध्यम में प्रकाश गमन करता है तो सरल रेखा में गमन करेगा। लेंस सूत्र क्या है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न पूछा है। वन बाई एफ बराबर वन बटा वी माइनस वन बटा में you lens सूत्र हो गया। अगला प्रश्न है कि दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है? तो लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, सबसे ऊपर में ही होता है। किसी लेंस की फोकस दूरी एक मीटर है तो उसकी क्षमता कितनी होगी? तो क्षमता P बराबर वन बाई एफ होता है, तो एक बटा में एक करेंगे आप तो एक डायोप्टर आंसर हो जाएगा, इसमें सी ऑप्शन सही आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है? तो P बराबर वी आई होता है, V को बदलिएगा तो आई स्क्वायर आर हो जाएगा, ठीक है, यानी कि I R square, ये बी ऑप्शन जो है सही है।
प्रतिरोध का मान बढ़ाने के लिए प्रतिरोध को जोड़ा जाना चाहिए, तो आर बराबर होता है R one plus R two plus R three, ये बढ़ रहा है ना, तो किसमें होता है, किस क्रम में है, पार्श्व क्रम या श्रेणी क्रम में है। मूत्र का पीला रंग किस वर्ण के कारण होता है? तो यूरोक्रोम के कारण होता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है? तो पेट्रोल नवीकरणीय स्रोत नहीं है। लैंगिक जनन संचारित रोग है एसटीडी, तो एड्स है। कौन विद्युत का सुचालक है? तो ग्रेफाइट जो होता है ना विद्युत का सुचालक होता है, सल्फर प्लास्टिक आयोडीन नहीं। निम्नलिखित में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र का एक जैव घटक हो सकता है? तो जैव घटक मतलब जिंदा चीज, ठीक ना, तो मृदा नहीं होगा, वायु नहीं होगा, तापमान तो क्या होगा, कवक होगा। विद्युत उप-, उपकरण का धातु आवरण जोड़ा जाता है तो उसको हम लोग जोड़ते हैं स्टूडेंट किससे जोड़ते हैं? भूतार से, ताकि जो अधिक धारा का मान है ना वो जमीन में चला जाए। बिल्कुल सही बताए गए हैं आप, जो है इसको मिला ले सही सही। उनचास में कि विद्युत मोटर का उपयोग किसमें होता है? तो विद्युत मोटर का उपयोग विद्युत पंखा में, टेप रिकॉर्डर में, लेथ मशीन में, सभी में करते हैं। दो हल्के नाभिकों के जुड़कर एक भार, भारी नाभिक बनने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो कहते हैं नाभिकीय संलयन, जो कि सूर्य में होता है। एच और एच मिल करके हीलियम बनाता है। अगला प्रश्न है कि कार्बन आवर्त सारणी के किस वर्ग का सदस्य है? तो सी छः है, तो इसको बांटेंगे तो दो कौमा चार हुआ, इसका चार अंतिम में इस संयोजकता होती है, यह जो है चार ए का सदस्य होगा, मतलब कि चौदहवा, तो वर्ग चौदह इसमें जो है सही हो जाएगा। बॉक्साइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क है? तो बॉक्साइट जो होता है एल्युमिनियम का होता है। कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु कौन है? तो पारा है, एच जी हो जाएगा। और धातु कहेगा तो ब्रोमीन हो जाएगा। सोडियम की संयोजकता कितनी है? तो सोडियम एन ए ग्यारह, एन ए जो होता है ग्यारह होता है, बांटिएगा तो दो आठ एक हो गया, तो अंतिम कक्षा में एक है तो संयोजकता कितना हो जाएगा? एक हो जाएगा। जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो gypsum C S O four into two H two होता है। अगला प्रश्न है स्टूडेंट कि अधिकतर धातुओं के ऑक्साइड क्या होते हैं? तो धातु कोई भी लीजिए, सी ए इसका ऑक्साइड लीजिएगा, ओ एच का होल ट्वाइस, तो इसको क्षारीय होता है। यहाँ पर नाइट्रोजन के अणु में परमा दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध होते हैं? तो एन टू जो करिएगा तो एन ट्रिपल बॉन्ड एन होता है, तो एक दो तीन पाँच तीन आठ होता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। सोडियम के बाह्यतम सेल में कितने इलेक्ट्रॉन विद्यमान है? फिर से पूछ दिया, तो एन ए ग्यारह दो आठ एक, तो लास्ट में कितना है? एक है, तो इसमें हम क्या करेंगे, बाह्यतम सेल में एक इलेक्ट्रॉन है। अगला प्रश्न स्टूडेंट की इसमें से कौन सी धातु उसे गलित क्लोराइड का वैद्युत अपघटन करके प्राप्त किया जाता है? तो मैग्नीशियम का M G C L two से, तो एम जी पे प्लस प्लस हो जाएगा, टू सी एल पे माइनस हो जाएगा।
कौन धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च ताप पर गलनांक वाला यौगिक बनाता है? यह यौगिक जल में विलेय है, यह तत्व निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? तो कैल्शियम होता है। अगला प्रश्न है कि फेनोफ्थेलिन सूचक का क्षारीय माध्यम में कौन सा रंग होता है? तो गुलाबी होता है। एस्टिक अम्ल का IUPAC international union of pure and applied chemistry क्या है? तो एथेनोइक अम्ल होता है। कौन सी धातु तनु H two S O four से अभिक्रिया नहीं करती है? तो ये कॉपर जो इसके ऊपर नीचे में होता है, इसलिए ये तांबा इसमें होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से धातुओं का युग्म कौन है? तो सोडियम और कैलियम कैल्शियम जो है ये धातु का युग्म है, ये ऑप्शन सही है। हीरा अपरूप किसका है? तो हीरा अपरूप जो होता है वह होता है कार्बन का। तांबा की परमाणु संख्या कितनी होती है? तो तांबा उनतीस नंबर पे है, सी ई ट्वेंटी नाइन। ऑक्जेलिक अम्ल तो है टमाटर में पाया जाता है, इमली में होता है, <clears throat> टार्टरिक अम्ल होता है, संतरा में एस्टिक अम्ल होता है, सिरका में जो होता है <clears throat> जो होता है उसको क्या बोलते हैं? एस्टिक अम्ल होता है। जिसमें कौन सी धातु ठंडे और गर्म तार जो गर्म और जल से अभिक्रिया नहीं करती है? तो चांदी जो है अभिक्रियाशीलता श्रेणी में सबसे नीचे है, यही अभिक्रिया नहीं करती है। अगला प्रश्न है कि कौन निम्नलिखित में से कौन अमलगम है? तो धातु पर पारा का चढ़ाते हैं ना, धातु पर पारा का परत चढ़ाते हैं उसी को अमलगम कहते हैं, तो एन ए और ए जी हो जाएगा। कौन धातु विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है? ये तो जानते ही आप लोग, चांदी है। कौन सी धातु जिंक सल्फेट के विलयन से जिंक को विस्थापित कर सकती है? तो मैग्नीशियम कर सकती है, इसलिए इकहत्तर में आपका ए ऑप्शन, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि कौन कोई तत्व ऑक्सीजन से संयोग कर ऑक्साइड बनाती है, यह अभिक्रिया क्या कहलाता है? तो C plus O two C O two, ठीक, कोई भी तत्व है तो यहाँ पे ऑक्सीजन का संयोग हुआ तो क्या कहेंगे? ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन। तो ऑक्सीडेशन कहेंगे मतलब उपचयन। सूर्य के प्रकाश का अवशोषण करके घटित होने वाली अभिक्रिया क्या कहलाती है? तो प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया। अगला प्रश्न है कि <clears throat> P B O H N O three किस प्रकार का लवण है? तो ओ एच है ना, तो क्षारीय लवण हो गया। शुद्ध जल का पी एच मान कितना होता है? बहुत हलवा पड़ी प्रश्न पूछ दिया एकदम, बी ऑप्शन सही है सातवां। अपशिष्ट प्रबंधन की नई धारणा क्या है? तो ये जो है कमी पुनर्चालन पुनरुपयोग सभी है, R R R reuse recycle जो होता है इनमें सभी, डी ऑप्शन सही है। पॉलिथीन थैलों के बदले किस प्रकार के थैले का इस्तेमाल किया जाना चाहिए बताइए? तो जूट का थैला ले सकते हैं, कपड़ा का ले सकते हैं, कागज़ का ले सकते हैं, सभी। तभी ना प्रदूषण, तभी ना प्रदूषण आपका स्वच्छ रहेगा हो, प्रदूषण जो है आपका से दूर रहेगा, पर्यावरण स्वच्छ रहेगा। कोयला पेट्रोलियम में कौन से तत्व पाए जाते हैं? तो नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, सल्फर, इनमें से सभी सब मिलता है स्टूडेंट। और आ गया आंसर हम लोग, वर्षा जल को भूमिगत जल स्तर तक पहुंचाने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो बोरवेल, डगवेल दोनों, ट्यूबवेल। तो बोरवेल और डगवेल दोनों का उपयोग होता है वर्षा जल को भूमिगत जल स्तर तक पहुंचाने के लिए, तो बोरवेल डगवेल दोनों होता है।
तत्वों के युग्म से कौन सा युग्म में उन्नीस और बाईस के मध्य में है? तो उन्नीस और बाईस के मध्य में जो है बीस और इक्कीस है, तो बीस कैल्शियम का होता है और स्केडियम का इक्कीस होता है, बी ऑप्शन सही है। तो इस प्रकार से आपका ये जो है सबका सब सही है students. Thank you very much students. आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर भी कीजिए इसको जितना हो सके ताकि सभी को लाभान्वित हो सके students. Thank you very much.